बिस्मिल्लाइरह्मानिरहीम। की सीरीज में आज हमारा नेक्स लेक्चर है। जिसमें हम लोगोंने NFA formal definition को डिसकस करना है। इसके बाद how to convert NFA to DFA किस तरह हम लोग NFA को DFA में convert करते हैं। इसके बाद हम लोगोंने transition table को देखना है कि transition table को किस तरह हम लोगों बनाते हैं। तो first of all NFA formal definitions के NFA जिस तरह हमारे पास मिलिया की formal definitions थी सेम इसी तरह हमारे पास NFA की definition है कि set of alphabets होते हैं इसमें जिसको sigma से हम लोग indicate करते हैं and capital Q से set of states जो होती है Q not से start state को इसके बाद F जो होती है final state transition function होता है transition function या transition table को होती है जिसको delta से हम लोग indicate करते हैं। इसके पास सबसे इंपॉर्टन चीज होती है NFA में कि हमारे पास lambda के लिए भी transaction जो है हमारे पास एक NFA है और NFA में हम लोग उने double A और double B को accept करना है तो यहां पर देखें कि अगर हमारे पास double A या double B आता है तो हमारी जो NFA है वो अपनी final state की तरफ मोग करती है और इसके अलावा अगर कोई हमारे पास A B आता है डबल A के बाद या double B के बाद तो हम लोग उसको final state पर ही रहने देते हैं इसके बाद सिंगल हमारे पास A या सिंगल हमारे पास B आता है तो यह हमारे पास NFA बनी होई है हम लोग ने इसको D F F में convert करना है तो सबसे पहले हम लोग इसका transition table मनाएंगे transition table में क्या होता है कि हम लोग सबसे पहले एक side पे अपनी जितनी भी states होती हैं उनको write कर लेते हैं इसके बाद हमारे जितने भी alphabets होती हैं पुराइट कर लेते हैं यहाँ पे एजड'T कर लिए एंअ अब हिखेँ कि हमारे पास जो इनिशिल सेट है न जो लिखा हुँई है यहाँ से अ और बी की ट्रॉर्वरी एज और फी sold ऑट है वो कहा और कर रही है आप देखें तुम 1 से B की जो transaction है वो कहां कहां पे हो रही है एक तो हमने देखा कि 1 पे हो रही है इसके बाद हमने देखा कि 3 पे हो रही है तो हमने देखा कि हमारे पास जो 1 से transaction है B की वो माइनस 1 पे और 3 पे हो रही है इसके बाद हम second step की तरफ मूँख कर गए तो यहां पे हमने देखा कि A की ट्राइक्शन किस तरफ हो रही है और B की ट्राइक्शन कहां पे हो रही है यहां पे देखा हमने 2 से हमारी ट्राइक्शन 4 पे हो रही है जबकि NFA में हमारे पास यह जरूरी नहीं होता कि हर स्टेट से हमारी 2 ट्राइक्शन जो हैं मुझ ठूंग तो यहां पर देखिए हम B के लिए कोई पिर ट्राइक्शन नहीं है तो हम उसके लिए 5 को यूज़ करेंगी कि यहां पर कोई भी ट्राइक्शन B की नहीं है इसके बाद हम लोगों ने देखा कि 3 जो है 3 से हमारी जो A की ट्राइक्शन 5 पे B के किसी पे भी नहीं हो रही और 4 पे हो रही है B की जो ट्राइक्शन है 3 से B की तरफ जा रहा है इस तरह 4 पर आखे देखा थो हम लोगों ने कि 4 पर भी रारियर ट्राइक्शन इसके बाद B की 4 पर ही हमारी रारियर ट्राइक्शन ज्या होपुली आप लोगों को यह चीज समझ आ चुकी होगी कि हम लोगे को ट्राइशन टेबल किसी एंडैफे से किस तरह बनाना है इसके जो हमारे पास transition table होगा इसे हम लोग next DFA जो है उसको बनाएंगे next हम लोग देखें कि एक और हमारे पास example है NFA की मैंने पहले भी बताया कि हमारे पास इसमें NFA के लिए lambda के लिए transaction हो सकती है ये हमारे पास एक NFA बनी हुई है और हम लोग ने क्या किया कि हमारे पास लगास alpha batch test A को हम लोग accept करवा के lambda को हम लोग read करवा कि अपनी final state की तरफ जया को move कर सकते हैं इसके लवा अगर को यहां प्याता हुआ हम लोग अपनी normal state की तरफ जया को move कर सकते हैं यह हमारे पास एक NFA बनी हुई है, हम लोग उने NFA को DFA में convert करना है, transition हमारे पास table कैसे बनेगा कि हम लोग उने states write कर ली, यहां पर हम लोग उने 1 से लेकर 5 तक हमारे पास total transaction जो है, total states 5 हैं, तो हम लोग उने 5 states लिख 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 लिए, इसके बाद हमारे पास total alphabets A और B थे, वो भी लिख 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 लिए, हमने देखा कि minus 1 से हमारे पास जो transaction है, A की कहां कहां पे हो रही है, 1 से हमारी जो transaction है, A की 2 भी हो रही है, इसके बाद हमारे पास A की transaction जो है, वो कहां पे हो रही है, 5 पे हो रही है, तो यहां पे देखें, तो हमारे पास A की transaction है, 1 से, वो कहां कहां पे हो रही है, 5 पे हो रही है, और हमारे पास इस पे हो रही है, B की transaction जो है, वो एक तो 3 भी हो रही है, 3 पर, एक हमेरे पास नहीं ह allá। 2 हम लोग देखें तो 2 से राइबा के हमारी टांडक्चन काईव याकी यहाँ से हमोग जा सकती है, इसके भाद हम ने देखा कि three हम लोगे तो ऊस्पे साथ कर लिया इसके बाद हम के देखने तरी की ट्राइट्टशन जैं off 5 आजएगा, अब students, hopefully आप लोगों को यह समझा चुकी होगी, मैं तबारा एक दफ़ा इस पर review कर देता हूँ, एक state को पर इसे हमने देखना है, कि A और B की ट्राइड़क्शन हमारी किस state पे हो रही है, हमने देखा कि 1 से हम लोग 2 पे जा सकते हम लोगों ने साथ 5 पे लिख लिए, इसके बाद हम लोग B, 1 से B की ट्राइड़क्शन एक तो यहाँ कि 3 पे होई है, नज़र आ रही है इसके बाद 4 पे हो रही है, कि 1 से हम लोग जो है, वो B की तरफ 4 की तरफ मूव कर सकते हैं, जा साथ हम लोगों ने 4 भी राइड कर लिया, होफ़ली आप लोगों यह जी समझा चुकी होगी, नेक्स्ट हम लोगों ने इसकी BFA बनानी है, BFA कैसे बनाते हैं हम लोग के हम लोगों ने 1 से स्टार्ट किया और A से जितने भी हमारी ट्राइड़क्शन होती है साथ साथ जो फाइनल स्टेट यहां पएडिया, वहाँ पर डबल-साकल ला लेते हैं यहां पे हमारे पास एक ट्राइड़क्शन पे प्लस 5 भी आए है बहुंकि यहां पर हमारे पास फाइनल स्टेट भी आई है तो यहां पे हम लोग double circle को लगा देंगे कि यहां पे हम लोग अपनी final state की तरफ move कर सकते हैं double circle हम लोग final state के लिए भी use करते हैं इसके साथ हम लोग उने यहां पे भी हम लोग double circle को use कर जा जा है क्योंकि plus 5 आ रहा है क्योंकि हमारी यह भी final state ही है तो हम लोग यहां पे क्या करते है तो माइननस वान को राइड किया इसके बाद यहां से हमारी a की ट्राज़क्शन हो रही है तो यहां पे हमने वो alphab att लिख लिए इसके बाद b की हो रिया सा데 3 और 4 लिख लिख लिया तो बी की जा सकते हैं इसके बाद हम लोग ने देखा कि 2 से हम लोग 5 पर जा सकते हैं तो 5 की एक हमने state बना रही यहां से हम लोग 5 भी तरफ move कर सकते हैं इस तरह next हम लोग नहीं इसके transition table को देखे हम लोग यह सारी की सारी diagram जो है वो complete कर लिए इसके बाद next हम लोग देखे हैं example को नेकस हमारे पास example है कि यह हमारे पास एक एन फे बनी हुई है यह नौइन फे लांडा की transition कर सकते हैं मैं दوبारा आपको बता रहा हूँ mm फे लांडा की transition हो सकती है जब कि DFA में नहीं हो सकती यह हमारे पास एक एन फे बनी है हमने इसका transition table बनाना है तो ट्रांजिशन टेबल इसका किस तरह हम बनाएंगे स्टेट्स को राइट कर लेंगे इसके बाद जितने अलफा बैट्स होंगे और को राइट कर लेंगे हमने देखा कि यहां से माइनस वन से हम लोग कहां कहां पर जा सकते हैं तू पर जा सकते हैं इसके बाद हम सब्सक् atheism होब कर दो सेгеड़ किसी स्टेट पर नहीं जा सकते हैं। यह संब लोगविद नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर दिक हैं, तो हम लोग नहीं तो सबस् Tibci होगी होगी। करेंगे होगी। तरफ आक यह आ यह जो करेंगे। कि हम लोग स्टेट्स को लिखे सिंपल जो ट्राइक्शन होगी उसके साथ रिख देंगे और जो हमारे पास फाइनल स्टेट आएगी हम लोग उस पर डबल सर्कल यूज कर लेंगे ठीक है इसके बाद फाई जो हम लोग कहां पहां पर जा सकते हैं उसके लिए हम लोग साही ट थे एक्सक्प करें मिलिए किकर क्यों कर सकते हैं युट-वर स्टाइब लेकिचर और मिलन डेख करते हैं कि साल युट-असको फिर लेंगिज बोलते हैं इसी तरहरा हम लोग रैगुलर एक्सप्ड्रेशन एक्सप्ट करें तो उसको फिर बोलते हैं अगर याद रखेगा कि हम लोग एक रैगुलर लैंग्वज भी बोलते हैं इसके बाद हमारे पास कि अगर हमारे पास लूप नहीं आता तो फाइनाइट लैंग्वज होती है लैंगवज और लैंग्वज लैंग्वज डार लैंग्वज वह आपको सब्सक्राइब करें उसको हम लोग का रही होऊज कि लिए अधियुक्त लैंग्वज भी फिकादर बनाया इसे इसन फ्क बाद और हम लोगों ने यह DFA बनाई और DFA के बाद इसको रिफाइन दिया कि सिंपल हम लोगों ने 1,2,3 की फार्म में दिखा यहां पे हमाल पास एक से ज़्यादा स्टेट्स दिखिए हुए और हम लोगों ने उसको convert दिया एक स्टेट में यह refine दिया उसको होफुली स्टूडेक्स यह आप लोगों को आज का लेक्चर जो है वह समझ जा चुका होगा जिसमें आज हम लोगों ने रैगुलर लैंगुज की किस तरह convert करते हैं ट्राइशन टेबल को किस तरह हम लोग बनाते हैं तो नेक्स ता के लिए खुदा आफिस